हाई एवरिवान वेलकम टू माई चैनल सो मेरे आज की इस वीडियो पे मैं आप लक्षर शेयर करूंगी कि कैसे आप घर पे इस टाइप की बोल्ड विंग आईलाइनर अप्लाइ कर सकते हैं कुछ दिन आगे मैंने आप लक्षर शेयर किया था नॉर्मल विंग आईनर आप ड अच्छी तरह से दिखें ब्लेंड करने के बाद में इसके उपर में कॉम्पैक्ट से अच्छी तरह से सेट कर लोगी सो गाईस इस ताइप का मेट यूस करने से आपका जो आईलेर है वह भी लॉंग लास्टिंग रहेगा और बहुत ही अच्छ लाएगा और इस आईलेर मे मैंने लगाई काजल का यूज किया है मैंने मार्स काजल सो यह मार्स काजल मुझे मैंने Amazon से कुछ करी था था मुझे बहुत जाता पसंने अपने हिसाब से आप कोई काजल यूज कर सकते हैं सो मैं यहां पर अपलाइ कर रही हूं अपनी वाटर एंड लैसलाइन पे apply करूंगी उसके बाद ने में upper last line पे भी apply करूंगी water line पे upper water line पे so guys अगर आप काजल लगाते हो तो आपका mirror जो है वो उपर की तरफ होने से आपको बहुत यह तरह से लगेगा नहीं तो नीचे में लग जाएगा तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा so मैंने लगा लिए है कुछ इस टैप से मैं first यहाँ पे काजल apply कर ले रही हूँ उसके बाद में wing eyeliner लगाओंगी so अगर आप लोग इस टैप से काजल लगाते हो तो नॉर्मल इस टैप से भी काजल लगाते हो तो आपको इसके उपर में eyeliner लगा लीजे तब आपका बहुत यह long lasting रहेगा so finger की help से जितना भी access लग रहा है उपर नीचे वह मैं इस टैप से निकाल लूँगी में daily wear के सबसे भी कभी कभी smurge हो जाते हैं तो इसी टैप से निकालती हूँ और बहुत ही black लगेगा और अच्छी तरह से टिका रहेगा long lasting भी रहेगा so मैं यहाँ पर काजल में इस टैप से apply कर ले रही हूँ next में इसी से ही विंग eyeliner करूंगी और इस टैप का जो लुक है वो आप कोई भी makeup look में कर सकते हो आपको कोई भी dress party dress और western dress में आप लगा सकते हो so guys मैं first सबसे पहले में middle eyelids पे लगाऊंगी उसके बादने में inner corner पे लगाऊंगी so last name में विंग करूंगी so आपको हिसाब से आपको कितना wing चाहिए उतना कर सकते हो so मैं नीचे का जो खाजल है उसे and upper का जो मैंने बनाया है line उसी को attach करके मैं एक wing eyeliner करूंगी मैंने पिसले बार जो मैंने आपको एक how to apply eyeliner या wing liner ऐसा मैंने शेय किया था so उसमें भी थोड़ा सा different है वो और यह थोड़ा सा different है मैं यहाँ पर बहुत ही easy trick आप लोग से शेय कर रही हूं i hope कि आप लोग के लिए helpful रहेगा so guys मैं step से मैं पहले art कर लोंगी wing eyeliner का उसके बाद मैं fill in कर लोंगी फिर आपको जितना length चाहिए उतनी हिसाब से आप outer corner पे step से कर सकते हूं so guys यह ready हो गया है मेरा wing eyeliner bold बहुत ही अच्छा लएगा और same to same आप measurement करके next जो अपने दूसरे eye lid से वहाँ पे लगा लीजे और फिर बन जाएगा आपका बहुत ही अच्छी वाली bold wing eyeliner अगर आप लोग ने पिछली बारी जो मैंने इस टाइप का eyeliner का शेय किया था वह नहीं दिखा है तो वह आपको आई बटन या आपको नीचे रिस्टन बॉक्स में मिल जाएगा अगर लगा रहे हो तो आपका डाक सकल नहीं होता है उसी टाइम सिर्फ लगाए अगर आपका डाक सकल है तो आप अच्छी तरह से एक बार कंसिलिंग कर लीजे उसके बाद में लगाए क्या है ना आपका जो जो काजर लगाया वह ब्लैक दीखेगा तब ही अच्छ उसके बाद मेरा हो जाएगा रेडी विंग आईलाइनर बहुत ही अच्छा वाला बन गया है आप देख सकते हैं मुझे कॉमें त्रू में जरूर से जरूर बताना सो गाइस अगर यह वीडियो आप लोग के लिए हैलफ लगा हो आप लोग को पसन आया हो तो प्लीज इस व कमन सेक्षिन में बताइए मैं जरूर रेडी करेंगी सो गाइस मिलती हूँ मेरे नेक्स वीडियो में बाबाई